सुधीर चौधरी जी की खोजी पत्रकारिता सबने देखी है दोस्तों। सुधीर चौधरी जी जिन्हें विपक्ष समेत कई लोग अलग-अलग नामों से बुलाते हैं, हम वो नाम यहाँ नहीं लेना चाहते हैं। अब उन्हीं सुधीर चौधरी साहब की मुश्किलों में ऐसा लग रहा है कि इजाफा होने वाला है। सुधीर चौधरी जो आज तक में ब्लैक एंड व्हाइट शो करते हैं दोस्तों, उसी शो में उन्होंने कुछ दिन पहले सवाल उठाया था कि क्या दूसरों के अपराध गिनाने से राहुल गांधी के अपराध कम हो जाएंगे। उनकी इस खोजी पत्रकारिता पर कांग्रेस ने चेतावनी दी थी कि कानूनी नोटिस का जवाब आपको देना पड़ेगा, और वही हुआ है दोस्तों। सुधीर चौधरी को कांग्रेस ने कानूनी नोटिस थमा दिया है। जी हाँ, पूरा मामला क्या है आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। दोस्तों, सुधीर चौधरी ने जब कांग्रेस नेता राहुल गांधी को लेकर टिप्पणियां की तो उसको लेकर श्रीनिवास, जो कि यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कानूनी नोटिस भुगतने की सुधीर चौधरी को चेतावनी दी थी। तो साहब ने ट्वीट क्या किया था? सुधीर चौधरी ने ट्वीट किया था कि मैं भारत की आवाज़ के लिए लड़ रहा हूं, मैं हर कीमत चुकाने के लिए तैयार हूं। हालांकि इनकी ये जो लाइन है ये कॉपी पेस्ट थी, क्योंकि इन्होंने राहुल गांधी का बयान ही पोस्ट किया था दोस्तों। अब तंज कसने के लिए कॉपी पेस्ट किया या किस लिए किया ये तो सुधीर चौधरी जी ही बेहतर जानते होंगे। अब उनके मस्तिष्क में जाकर तो हम नहीं बैठे हैं। मगर एक बार फिर इन्होंने नया ट्वीट किया है जिसमें इन्होंने लिखा है कि मैं सच्चाई बोलता हूं, देश की खातिर बोलता हूं और आखिरी दम तक सच के रास्ते पर ही चलूंगा। अब इन्होंने ये इसलिए लिखा दोस्तों क्योंकि इनको कानूनी नोटिस मिला है। जी हाँ, कांग्रेस नेता श्रीनिवास ने अपने ट्वीट में कानूनी नोटिस शेयर करते हुए लिखा है कि dear Sudhir Chaudhary ji, here is a black and white legal notice for your highly offensive and defamatory news video violating all journalism ethics and norms, see you in the court. यानी इन्होंने लिखा है कि सुधीर चौधरी जी, ये आपके लिए ब्लैक एंड वाइट नोटिस है, आपके शो की तरह, वो भी आपके वीडियो के लिए, जहां आपने सभी पत्रकारिता के नियमों का एकदम उल्लंघन किया, धज्जियां उड़ा दी, तो आपसे कोर्ट में मिलते हैं। तो यहां पर जो कानूनी नोटिस है दोस्तों वो सुधीर चौधरी को दिया जा चुका है। नोटिस इसलिए भी गया है क्योंकि सुधीर चौधरी ने इस पूरे वीडियो में काफी बातें कही, सवाल भी उठाए। जनसत्ता की खबर के माने दोस्तों तो सुधीर चौधरी ने क्या कहा था वो सुनिए। जनसत्ता की खबर कहती है कि सुधीर चौधरी ने कहा था कि क्या इस बात में कोई तर्क है कि बड़े अपराधियों को गिरफ्तार नहीं किया जा रहा है और उन जैसे छोटे अपराधियों का अपराधियों पर कार्यवाही की जा रही है, यानी वो राहुल गांधी की बात कर रहे थे। इसी को लेकर श्रीनिवास ने लिखा था कि पत्रकारिता के पेशे को बदनाम करने के लिए पहले भी तिहाड़ में अच्छा खासा समय बिता चुके सुधीर चौधरी जी इस घटिया पत्रकारिता और हमारे नेताओं की छवि को धूमिल करने वाले मनगढ़ंत आरोपों के खिलाफ कानूनी कार्यवाही के लिए आप तैयार रहिए।
और अब कांग्रेस ने दोस्तों सचमुच नोटिस जो है वो सुधीर चौधरी को भेज दिया है। इस नोटिस की अगर हम बात करेंगे जो आपकी स्क्रीन पर आपको इस वक्त दिखा रहे हैं, इस नोटिस में लिखा हुआ है कि सुधीर चौधरी ने सब कुछ जानते बूझते हुए भी राहुल गांधी की तुलना एक ऐसे काल्पनिक व्यक्ति के साथ कर दी जो कि एक गाड़ी में बैठे लोगों को लूट लेता है। जब पुलिस उसे पकड़ने आती है तो वो कहता है कि उससे बड़े अपराधी मेहुल चौकसी, ललित मोदी और नीरव मोदी तो खुले घूम रहे हैं, पहले आप उनको क्यों नहीं पकड़ते। अब ये इसको एक कहानी के तौर पर सुधीर चौधरी ने बताया था। इसके लिए आज तक से माफी की बात इस नोटिस में कही गई है दोस्तों। साथ ही वो वीडियो जो कि बनाया गया था वो भी हर प्लेटफॉर्म से हटाने की बात कही गई है। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो हर तरह की कानूनी कार्यवाही झेलने के लिए कोर्ट में मिलिए, ऐसा कांग्रेस की तरफ से नोटिस जो है सुधीर चौधरी को एडवोकेट कपिल मदन ने भेजा है और उसमें ये सारी बातें कही गई है। अब इस नोटिस को लेकर कई लोगों ने ट्वीट भी किया। कुछ ट्वीट्स आपको दिखाना चाहेंगे, आपकी स्क्रीन पर एक एक करके आपको सभी ट्वीट्स दिखा रहे हैं दोस्तों। यूथ आरजेडी के सोशल मीडिया इंचार्ज हैं आलोक चिक्कू। इन्होंने क्या लिखा है? इन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि तिहाड़ी सुधीर चौधरी को युवा कांग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास जी ने मानहानि का नोटिस भेजा है। ये काम बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था। खैर, देर आए दुरुस्त आए। पत्रकार जब किसी पार्टी के प्रवक्ता बन जाएं और हिंसा फैलाने वाले, दंगा कराने वाले बन जाएं, तो उनको केवल और केवल लीगल नोटिस ही सड़क पर दौड़ा दीजिए, ठीक वैसे ही जैसे पागल कुत्ते को सड़क पर दौड़ाया जाता है। इसके आगे भी इन्होंने एनबीटी बिहार को लेकर, यानी नवभारत टाइम्स बिहार को लेकर इन्होंने लिखा कि एनबीटी बिहार के आज के ट्वीट्स देखिए, नीतीश जी के लिए कैसी भाषा के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या ऐसे सभी नफरत फैलाने वाले का इलाज जरूरी नहीं, नहीं है? तो इन्होंने कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा किया है और सीधे तौर पर कहा है कि कांग्रेस नेता ने जो नोटिस भेजा है वो पहले भेज देना चाहिए था सुधीर चौधरी को। संजय शर्मा लिखते हैं, जब किसी अच्छे भले चैनल के दिन खराब होते हैं तो वो तिहाड़ जेल की यात्रा करके और 2000 के नोटों में चिप तलाश रहे पत्रकार को अपने यहाँ रखता है। कांग्रेस ने आज तिहाड़ी रिटर्न को कानूनी नोटिस दे दिया। कांग्रेस को ऐसे चैनल का बहिष्कार भी करना चाहिए जो कि सत्ता की चरण वंदना में झूठी खबर चलाता है। वहीं शुरुआत में दोस्तों हमने जो आपको सुधीर चौधरी का ट्वीट दिखाया था, जो कि उन्होंने अभी हाल ही में किया है और इस नोटिस के चलते किया है, उस पर भी कई लोगों के रिएक्शंस आए हैं, कई लोगों ने रिएक्ट किया है। सैयद निजाम लिखते हैं कि मैं झूठ बोलता हूं, चापलूसी करता हूं, और आखिरी दम तक चापलूसी के रास्ते पर ही चलता रहूंगा, ऐसा सुधीर चौधरी को कहना चाहिए, ये कहीं ना कहीं उन्होंने कहा। निराला चंदन ने लिखा कि सच के रास्ते में 100 करोड़ कहाँ मिलता है, मैं भी चलना चाहता हूं ऐसे ही सच के रास्ते पर। ये बनावटी डायलॉग भक्तों को खुश रखने के लिए रखो, बाकी सभी को पता है तुम्हारी दलाली के बारे में। यानी कुल मिलाकर दोस्तों इस वक्त ऐसा लग रहा है कि सुधीर चौधरी जी को अपनी बेहतरीन खोजी पत्रकारिता के लिए कानूनी नोटिस जो है वो मिल चुका है। लेकिन ये बेहतरीन किन मायनों में बेहतरीन है ये तो आप भली भांति जानते हैं। अब आज तक चैनल इनके इस कृत्य के लिए माफी मांगता है या फिर नहीं, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो हो सकता है कि इन्हें कोर्ट में कांग्रेस का सामना करना पड़े और कांग्रेस के सभी आरोपों का भी सामना करना पड़े। अब वो सामना कर पाते हैं सुधीर चौधरी जी या फिर नहीं दोस्तों, ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।